Hello viewers, winters almost आ चुकी है और सर्दियों में हमारे तुच्छा को थोड़ी जादा केर की जरूरत होती है गर्बियों की तरह आप इस मौसम में इसकिन को यूँ ही नहीं छोड़ सकते मॉस्ट्राइजर लगाने से लेकर माईल साबन इस्तमाल करने तक नजाने कितनी ही मातों का ध्यान रखना होता है सर्दियों में आईए जानते हैं खास winter के लिए skin care tips सर्दियों में इसकिन का खास ख्यार रखने के लिए किन बातों पर ध्यान देना चाहिए और क्या avoid करना चाहिए इन तरीकों से करें अपने स्किन को सर्दियों के लिए तयार जाने खास विंटर के लिए स्किन केर टिप्स अगर आप वीडियो को नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको इसकिन के इडि़ पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन भी दबाएने तो चलिए स्टार्ट करते हैं टिप नमर वन यह नहाने का सही तरीका सरदियों में इसकिन अपना नैच्रॉल आइल खो देती है अगर आप कोई होड़ साबुन के समार करते हैं यो बहुत दीर तक पानी में रहते हैं तो समस्य और बढ़ जाती है सरदियों में नहाने का सही तरीका है कि साबुन का कम से कम इस्तमाल करें बहुत गरम पानी यूज ना करें शरीर को बहुत रगड करना पूचें यही नहीं नहाने के बाद नव इसकिन पर ही मॉस्टॉराइजर या ओईल लगाएं तो यह अच्छे से एफजाब होता है और फिर इसके बाद टिप नमबर टू रात में सोने से पहले करें डीप मॉस्टॉराइजर ट्रीट्मेंट सर्दियों में नॉर्मल मॉस्टॉराइजर की जगा आईल बेस्ट मॉस्टॉराइजर का इस्तमाल करें आप चाहीं तो खास रात के लिए बने ओवरनाइट टीप मॉस्टॉराइजर ट्रीट्मेंट भी ले सकते हैं इसमें आपके स्किन के जादर ट्राइ एरिया ठीफ होते हैं जैसे कहुनी, घुटना, होट अगएरा हाथ पैर नमबर थ्री, खुब पानी पीएं इसकिन की बाहरी देखभाल करने के साथ ही अंदरोनी देखभाल ना भूले इसकी लिए हाइडरेटिड रहें जब इसकिन हाइडरेटिड रहती है तो खुद ही हेल्दी दिखती है और ट्राइनिस की समस्या नहीं होती आप चाहें तो इस मौसम के लिए अपने घर में हेम्यूडिफायर भी लगा सकती है ये घर के अंदर गिट्रा एन्वारिमेंट से आपकी रक्षा करेंगा और ऐसे भी पानी के फायते तो हम सबको मालूम ही है इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीएं अब आता है टिप नमबर 4 संस्क्रीन न भूले और क्लींजर बदले अखिर में स्किन को ड्राइने से बचाने के लिए क्लींजर बदल दें गर्मियों वाला क्लींजर इस मौसम में इस्तमाल ना करें यह स्किन को और ड्राइ करेंगा खास सब्दियों के लिए बढ़ने माइल्ड क्लींजर प्रियोग करें इसके साथ ही धूप में निकले या घर में रहें लेकिन संस्क्रीन लगाना न भूलें संस्क्रीन यूज़ करना ना भूलें यूबी रेस हर मौसम में स्किन को नोकसान पहुंचाती ही है और अगर आप चाहते हैं कि किन प्रोट्रेक्स को विंटर्स में इस्तमाल करना चाहिए या हर मौसम में कौन से इसा इस्तमाल करें जिससे आपको बार पर बदलना पड़े तो उसके लिए आप कामेंट बे बताएए दूसरे वीडियो बनाने के लिए तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो की टिप्स पसंद आए होंगे और उमीद है आप इस टिप्स को फॉलो करें अपने सर्दियों का मज़ा लेंगे तद तक friends good bye and keep